सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए आज इक्यानबे सीटों पर वोटिंग हो रही है, जिसमें से पूर्वोत्तर की कुल पच्चीस सीटों में से चौदह सीटें भी शामिल हैं। इन चौदह सीटों में से असम की पाँच, MANIPUR, TRIPURA, NAGALAND, सिक्किम व MIZORAM की एक एक सीट और MEGHALAYA व ARUNACHAL की दो दो सीटें शामिल हैं। लोकसभा की चौदह सीटें इस प्रकार हैं। असम की TEJPUR, कलियाबोर, जोरहाट, डिब्रूगढ़, लखीमपुर है। MANIPUR की बाहरी MANIPUR सीट, TRIPURA की TRIPURA पश्चिम सीट, ARUNACHAL PRADESH की ARUNACHAL ईस्ट व ARUNACHAL वेस्ट सीट, MEGHALAYA की तुरा व शिलोंग सीट, वहीं MIZORAM, NAGALAND व सिक्किम की एक एक लोकसभा सीट। आपको बता दें कि वर्तमान में इन चौदह सीटों में से सात पर भाजपा व उसके सहयोगी दलों का कब्जा है। वहीं पांच लोकसभा सीटों पर CONGRESS व एक पर सी पी आई का भी कब्जा है। इसलिए पूर्वोत्तर में पहले चरण का चुनाव भाजपा के लिए खास महत्व रखता है। भाजपा और उसके सहयोगी दलों का यही प्रयास होगा कि ज्यादा से ज्यादा सीटें उसके हाथ में आएं। लेकिन भाजपा की तरफ से सबसे चिंता की बात यह है कि पूर्वोत्तर में नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर जिस तरह से विरोध प्रदर्शन हुए हैं, उसे देखकर ऐसा लगता है कि मामला उल्टा पड़ सकता है। वहीं पूर्वोत्तर के और भी छोटे बड़े मुद्दे हैं जो भाजपा के लिए परेशानी का कारण बन सकते हैं, जिसमें से हाल ही में ARUNACHAL में PRC के मुद्दे को लेकर जिस तरह से प्रदर्शन हुआ और पुलिस के द्वारा आम नागरिकों पर फायरिंग की गई, वहीं NAGALAND में नागा का मुद्दा है। अगर ये सब मुद्दे हावी रहे तो भाजपा के लिए मुश्किल हो सकती है। लेकिन अब देखना होगा कि पूर्वोत्तर में मोदी का जादू कितना चल पाता है। इसका फैसला तो तेईस मई को घोषित होने वाले परिणामों में ही पता चलेगा। सत्रहवीं लोकसभा की पाँच सौ तिरालीस सीटों के लिए चुनाव ग्यारह अप्रैल से उन्नीस मई के बीच सात चरणों में होंगे। दूसरे चरण का मतदान अठारह अप्रैल को, तीसरे चरण का तेईस अप्रैल को, चौथे चरण का उनतीस अप्रैल को, पांचवें चरण का छह मई और छठे चरण का बारह मई को, वहीं सातवें चरण का मतदान उन्नीस मई को होगा। मतगणना तेईस मई को की जाएगी।